Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, हमसे रिक्वेस्ट की गई थी कि आप Sovereignty की लोकेशन, काइंड्स और लिमिटेशन पर एक वीडियो बनाएं, तो ये वीडियो आ चुका है guys. I request you guys कि अगर आपने हमारा Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो प्लीज जाकर ज्वाइन कर लीजिए, because her video के नोट्स मैं वहीं पर आपको रेडी अवेलेबल करा रही हूँ। So I request you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए एंड लेट्स स्टार्ट। हमारा पहला टॉपिक है location of sovereignty. Location of sovereignty का मतलब है कि Sovereignty आखिर रिजाइड किस में करती है, किस स्टेट के किस एलिमेंट में हमें Sovereignty देखने को मिलती है। Sovereignty की लगभग सारी ही थ्योरीज मैंने कवर कर दी हैं, कुछ नहीं बचा है। अगर आपने नहीं देखा है ज़रूर जाकर चेक करिएगा एक बार, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी और आई बटन में भी आपको मिल जाएगा। तो ऑस्टिन ने कहा था, जॉन ऑस्टिन ने कहा था कि ह्यूमन सुपीरियर या ग्रुप ऑफ ह्यूमन सुपीरियर्स, ठीक है, एक या एक इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, ठीक है, सॉवरेन कहलाते हैं एक स्टेट में, ठीक है। इसी से हमें समझ में आ रहा है कि जो लोकेशन है Sovereignty की वो ट्रेस की जा सकती है। थिंकर्स और स्कॉलर्स के बीच में काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी चल रही है इस बात को लेके कि Sovereignty आखिर रहती कहाँ है स्टेट में, किसके हाथ में Sovereignty हमें देखने को मिलती है स्टेट में। तो मैं आपको बता दूं, इसका कोई डेफिनेट आंसर आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है, इसका कोई डेफिनेट आंसर है ही नहीं, because Sovereignty एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, राइट। Sovereignty को हम छू नहीं सकते, Sovereignty को हम देख नहीं सकते, जब वो अप्लाई की जाएगी तभी हमें पता चलेगा, एक्शन से ही हमें पता चलेगा कि Sovereignty एग्जिस्ट करती है। तो इसीलिए Sovereignty किसके पास है ये पता करना बहुत ज्यादा मुश्किल है, लोकेशन Sovereignty की पता करना बहुत ज्यादा मुश्किल है। फिर भी हम इस चीज पर डिफरेंट डिफरेंट व्यूज हैं और हम देखते हैं क्या क्या लोकेशंस हैं Sovereignty की। लोकेट्स इन मोनार्क, ठीक है, तो जब बहुत पहले यार मोनार्कीज थी, ठीक है, मोनार्क्स का रूल था, किंग्स का रूल था, एम्परर्स का रूल था, वो लोग कहते थे I am the God, ठीक है, मैं ही भगवान हूं, मैं ही सबसे ज्यादा सुप्रीम हूं, मैं ही सॉवरेन हूं, ठीक है। आपको मैंने डिवाइन ओरिजिन थ्योरी भी पढ़ाई है, नहीं देखा है वो वाला वीडियो देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, राइट। मोनार्क्स कहते थे, किंग्स कहते थे I am the God, ठीक है, I am the shadow of God on earth, ये सारी चीजें याद करो, ये वही वाला कॉन्सेप्ट है। तो लोकेट्स इन मोनार्क, मोनार्क के पास एब्सोल्यूट पावर्स थी, वो अनलिमिटेड था, ठीक है, बहुत ज्यादा ताकत थी उसके पास, उसके ऑर्डर्स को कोई भी जाके उसके अगेंस्ट नहीं जा सकता था, he was the human superior. लेकिन जैसे ही डेमोक्रेसी आई, जैसे ही डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट आया, ये वाली जो है लोकेट्स इन मोनार्क, ये बुरी तरीके से फेल हो गई, ठीक है। डेमोक्रेसी तो किसी एक के हाथ में पावर देती नहीं है, डेमोक्रेसी तो कहती है रूल ऑफ पीपल, लोगों के हाथ में पावर है भाई, है ना। इसी वजह से ये वाला कॉन्सेप्ट फेल हुआ, that sovereignty locates in monarch. Locates in people, जो लोग डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, जो स्कॉलर्स डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, जो थिंकर्स डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, वो कहते हैं कि जो Sovereignty है वो लोगों के हाथ में रहती है।
सो रोमन फिलोसोफर सिसरो ने पहली बार ये व्यू प्रोपाउंड किया कि Sovereignty लोगों में रहती है। आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करिए, जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हम ग्रो हो सके और मैं ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट आपके लिए ला सकूँ। अगर नए हैं तो बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। मॉडर्न टाइम्स में जॉन लॉक और रूसो ने इस व्यू को एक्सेप्ट किया कि Sovereignty लोगों में रहती है। फ्रेंच और अमेरिकन रिवॉल्यूशन भी इसी प्रिंसिपल पर बेस्ड थे, लेकिन अभी भी सारे ही थिंकर्स इस व्यू को ऐसा नहीं मानते हैं कि Sovereignty लोगों में रहती है, राइट। सारे ही थिंकर्स ऐसा नहीं मानते हैं। क्यों? बिकॉज सोसाइटी अनऑर्गेनाइज्ड है यार, राइट। लोग अनऑर्गेनाइज्ड होते हैं, कोई कुछ सोचता है, कोई कुछ सोचता है, राइट। सो, सो जो Sovereignty है वो ऑर्गेनाइज्ड रहती है, वो अनऑर्गेनाइज्ड नहीं रहती है। फोर्थ है locates in constitution making body, sorry third है ये पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे कहना है कि Sovereignty जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग बॉडी में रहती है, जिसने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है उसके पास Sovereignty है, राइट। तो ये व्यू था सिक्सटीन्थ सेंचुरी का, सिक्सटीन्थ सेंचुरी में व्यू प्रोपाउंड किया गया। सो, जिसके पास कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की या चेंज करने की अथॉरिटी थी वो भी एक सॉवरेन थी according to sovereignty locates in constitution making body, ठीक है। इस थ्योरी के हिसाब से जिस जिस अथॉरिटी के पास कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की ताकत थी वो भी एक सॉवरेन थी, लेकिन इस व्यू के पास भी काफ़ी ज़्यादा ऑपोजिशन आया। मॉडर्न टाइम्स के जो स्कॉलर्स हैं और थिंकर्स हैं वो मानते हैं Sovereignty एक तरीके से लेजिस्लेचर में हमें देखने को मिलती है, ठीक है, यानी लेजिस्लेचर के पास Sovereignty रहती है। लेकिन सॉवरेन तो सुप्रीम रहता है, सॉवरेन अनलिमिटेड रहता है। क्या लेजिस्लेचर सुप्रीम और अनलिमिटेड रहता है? बिल्कुल नहीं। लेजिस्लेचर एक तरीके से आपका प्रेशराइज्ड रहता है पब्लिक ओपिनियन से, इन्फ्लुएंस्ड रहता है पब्लिक ग्रुप से, प्रेशर ग्रुप से, रिलीजन से। ये सारे अलग-अलग फैक्टर्स लेजिस्लेचर को अफेक्ट करते हैं, उसे इन्फ्लुएंस करते हैं, तो वो सॉवरेन बनेगा कैसे? And in a federal setup, अगर आप किसी फेडरल सेटअप की बात करो या फेडरल गवर्नमेंट की बात करो, वहाँ लेजिस्लेटिव पावर्स डिवाइड रहती हैं, राइट। वहाँ लेजिस्लेटिव पावर्स का डिवीजन ऑफ पावर हो रखा रहता है, वहाँ पे पावर डिवाइडेड रहती है। तो जब पावर ही डिवाइडेड है तो Sovereignty का तो एसेंस ही खत्म हो गया ना। Sovereignty के लिए क्या चाहिए? पावर डिवाइड नहीं होनी चाहिए, पावर सिंगल अथॉरिटी के पास होनी चाहिए और पावर अनलिमिटेड होनी चाहिए। ये तीनों ही लेजिस्लेचर के पास मौजूद नहीं है। कंक्लूजन, ठीक है, टू कंक्लूड हम ये कह सकते हैं कि स्टेट के पास ही Sovereignty रहती है, ठीक है, स्टेट के पास ही Sovereignty रहती है। क्यों?
क्योंकि सब कुछ स्टेट के अंदर ही तो हो रहा है ना। ध्यान से देखो, जो भी आपकी गवर्नमेंट फॉर्म हो रही है वो स्टेट के अंदर फॉर्म हो रही है, राइट। जो भी सारे इंस्टीट्यूशंस, ऑर्गेनाइजेशंस, एसोसिएशंस है वो स्टेट का पार्ट है। तो सब कुछ स्टेट के जब अंदर ही हो रहा है तो स्टेट ही सॉवरेन हुआ, राइट। स्टेट के पास ही Sovereignty है। अब हम डिस्कस करने वाले हैं काइंड्स या टाइप्स या aspects of sovereignty, राइट। और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपको बता रही हूँ। ये जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ोगे, आगे जब पढ़ोगे, तब भी ये चीज़ आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। फर्स्ट है टाइट्यूलर Sovereignty. तो जहाँ पे जिस स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट रहती है वहाँ पे स्टेट के हेड को हम टाइट्यूलर हेड कहते हैं, और इस तरह की Sovereignty को हम फॉर्मल Sovereignty के नाम से भी जान सकते हैं। जो टाइट्यूलर हेड रहता है, आपको जैसे टाइट्यूलर, टाइट्यूलर का मतलब क्या होता है? टाइटल, ठीक है। वो हेड सिर्फ एक नाम के लिए रहता है, सिर्फ एक टाइटल भर के लिए उसे हेड कहते हैं, ठीक है। उसके पास दिखाने के लिए पावर्स होती हैं, यूज करने के लिए नहीं। मेरी बात ध्यान से सुनो, कान खोल के सुनो, मैंने क्या बोला? उसके पास दिखाने के लिए पावर होती है, यूज करने के लिए नहीं, ठीक है। वो सिर्फ टाइटल भर का, नाम भर का हेड होता है, राइट। उसके नाम में सारी एक्टिविटीज परफॉर्म की जाती हैं। मतलब एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है अगर, ठीक है, किसी स्टेट में, और मैं उस स्टेट की हेड हूँ, ठीक है, टाइट्यूलर हेड हूँ, तो अगर कुछ होना है, ठीक है, कोई मिलिट्री एक तरीके से अग्रीमेंट साइन होना है, तो साइन मैं ही करूंगी, ठीक है, साइन मैं करूंगी, लेकिन मुझे परमिशन लेनी होगी किसी और की, ठीक है, मुझे परमिशन लेनी होगी किसी और की ये सब करने से पहले। भले ही सारी ताकत मेरे पास है, फिर भी मुझे परमिशन की जरूरत पड़ेगी और मेरी साइन से ही सारे काम होंगे, राइट। लेकिन फिर भी मुझे परमिशन लेनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पर एक टाइट्यूलर हेड हूँ। सारी गवर्नमेंट एक्टिविटीज उसी के नाम पर होती हैं, ठीक है, उसी के नाम पर सारी गवर्नमेंट एक्टिविटीज इनिशिएट होती हैं, सब कुछ वही करता है, लेकिन, लेकिन उसे परमिशन लेनी पड़ती है किसी और की। उसके पास रियल पावर्स नहीं रहती है, सिर्फ नॉमिनल कैपेसिटी में एक्ट करता है as an instrument of government. Government उसको एक इंस्ट्रूमेंट की तरह यूज करती है, राइट, उसकी वही वैल्यू होती है। He is like a shadow without substance. ऐसे ऐसे कोट्स भी उसके लिए यूज होते हैं कि वो एक सिंबल है बस पावर का, उसके पास एक्चुअल पावर नहीं रहती है। He is shadow without substance, यानी वो सिर्फ एक परछाई है, ठीक है, शैडो है, सब्सटेंस कुछ भी नहीं है वहां पे।
मैंने कहा था ना उसे परमिशन लेके एक्ट करना पड़ता है। किसकी परमिशन लेनी पड़ती है? Aid and advice of ministers. Ministers की परमिशन लेनी पड़ती है कुछ भी कहने से पहले, राइट right? कुछ भी करने से पहले, कोई भी एक्ट करने से पहले, भले ही वो हर डॉक्यूमेंट पर साइन करेगा, फिर भी उसे कुछ करने के लिए, साइन तक करने के लिए, कोई डिसीजन लेने के लिए मिनिस्टर्स की एडवाइस लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिर्फ एक सिंबलिक हेड रहता है, he is a symbol of sovereignty, उसे हम सिंबल ऑफ Sovereignty कह सकते हैं, एक्चुअल सॉवरेन नहीं कह सकते हैं। टाइटुलर हेड का कॉन्सेप्ट आया ही क्यों? टाइटुलर हेड का कॉन्सेप्ट इसलिए आया because जो पहले मोनार्कीज रहती थी या किंग्स या मोनार्क्स रहते थे, वो बहुत ज़्यादा टायरनिकल रहते थे, बहुत ज़्यादा क्रूअल रहते थे, राइट, पब्लिक के टुवर्ड्स। तो डेमोक्रेसी जब आई धीरे धीरे तो उसने उसकी ये पावर्स छीन ली मोनार्क की। डेमोक्रेसी ने मोनार्क की ये सारी पावर्स छीन ली और उसे एक टाइटुलर हेड बना दिया, बस नाम भर का उसे एक हेड बना दिया, उसे रियल पावर्स पूरी तरीके से छीन ली। अब टाइटुलर हेड का एग्जाम्पल क्या होगा? किंग ऑफ ब्रिटेन, ठीक है, किंग ऑफ ब्रिटेन, उनके पास एक्चुअल पावर्स नहीं है, ठीक है, but still he is the king of Britain. अब आप इंडिया में आ जाओ, यहाँ पे इंडियन प्रेसिडेंट एक टाइटुलर हेड है, ठीक है, एक टाइटुलर हेड है। जब आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ने बैठोगे तो आप देखोगे कि इंडियन प्रेसिडेंट के पास सारे पावर्स हैं, सारे discretionary powers, military powers, everything, सब कुछ उनके पास है। लेकिन जब आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा he has to act on the aid and advice of the council of ministers. बिना काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड और एडवाइस पर वो काम नहीं कर सकते हैं, वो साइन नहीं कर सकते हैं। यानी जो कुछ भी होता है इंडिया में, जो कुछ भी इंडिया में होता है वो लगता तो है कि प्रेसिडेंट कर रहे हैं, बट उनसे करवाया जाता है। He is a titular head, इनके पास तो रियल पावर्स है ही नहीं, इन्हें तो नॉमिनल हेड कहा जाता है, टाइटुलर हेड कहा जाता है, रबर स्टैम्प कहा जाता है, बहुत सारी चीज़ें कही जाती हैं, just a symbol of power, right. तो इंडियन प्रेसिडेंट से जब आप कंपेयर करोगे, जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि वो टाइटुलर हेड है, उनके पास रियल पावर्स नहीं है। रियल पावर्स तो प्राइम मिनिस्टर के पास है, उनके कहने पे इनको सब कुछ करना पड़ता है, राइट। कुछ भी ये करते, कोई भी डिसीजन लेते हैं, ये खुद से नहीं लेते हैं, इनको पावर मिली हुई है बट ये खुद से डिसीजन नहीं ले सकते हैं। He has to act on the aid and advice of ministers. अब बारी आती है रियल Sovereignty की। तो एक स्टेट जहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट एग्जिस्ट करती है वहां पर Sovereignty लोगों के हाथों में रहती है, राइट। लोग एक्सरसाइज करते हैं Sovereignty because वहां डेमोक्रेसी रहती है। एक इंडिविजुअल या ग्रुप एक्सरसाइज करता है real power, right. Real power एक इंडिविजुअल एक्सरसाइज करता है या एक ग्रुप एक्सरसाइज करता है। एग्जाम्पल क्या है? ब्रिटिश पार्लियामेंट। ब्रिटिश पार्लियामेंट का एग्जाम्पल ले लो, जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए हैं वही तो पावर, रियल पावर एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है, लॉ मेकिंग पावर।
एंड इंडिया में द पार्लियामेंट इन इंडिया, ठीक है, जो इंडिया का पार्लियामेंट है वो एक्सरसाइज करता है रियल पावर। जब किसी अथॉरिटी के पास लॉ की बैकिंग हो टू इश्यू कमांड्स, ठीक है, जब किसी अथॉरिटी के पास लॉ का सपोर्ट हो टू इश्यू कमांड्स, तब उस अथॉरिटी को हम लीगल Sovereignty कहेंगे। यानी उस अथॉरिटी को लॉ का सपोर्ट मिला हुआ है एंड तभी वो कमांड्स इशू कर पा रही है, ठीक है, तब वो एक लीगल Sovereignty कहलाएगी। इस अथॉरिटी के सभी डिसीजंस फाइनल लीगल सोर्स कहे जाते हैं, राइट। सॉरी, डिसीजंस नहीं, डायरेक्शंस, ठीक है। जो भी ये अथॉरिटी डायरेक्शंस देती है उसे हम फाइनल लीगल सोर्स कहते हैं। इसके बाद कुछ भी नहीं होता है। जो इस अथॉरिटी ने कह दिया वो एक तरीके से पत्थर की लकीर है, ठीक है, उसके अगेंस्ट कोई नहीं जा सकता है। तो जो भी अथॉरिटी डायरेक्शंस देती है वो फाइनल होते हैं, कंप्लीट होते हैं। जो भी लॉज हैं, जो भी क्या कहते हैं चीज़ें हैं, वो इनके नाम पर ही एग्जीक्यूट होती हैं और इम्प्लीमेंट होती हैं, ठीक है। जितने भी लॉज हैं वो इनके नाम पर ही एग्जीक्यूट होते हैं और इम्प्लीमेंट होते हैं। बट ये अथॉरिटी कभी भी पब्लिक ओपिनियन नेग्लेक्ट नहीं कर सकती है, पब्लिक ओपिनियन को इग्नोर नहीं कर सकती है। सो ये अथॉरिटी है लॉ मेकिंग बॉडी, राइट। ये अथॉरिटी है लॉ मेकिंग बॉडी। तो लॉ मेकिंग बॉडी का काम क्या होता है? स्टेट की विल को लॉज के फॉर्म में प्रोड्यूस करना, राइट। स्टेट की जो विल है उसे लॉ की शेप देना और सोसाइटी में इम्प्लीमेंट करना, यही काम होता है लॉ मेकिंग बॉडी का, है ना। इसका एग्जाम्पल है ब्रिटिश पार्लियामेंट। आपका ब्रिटिश पार्लियामेंट ले लो, वो एक लीगल Sovereignty है ब्रिटेन में। इवन जुडिशरी इतनी ज़्यादा ताकतवर नहीं है ब्रिटेन में जितनी कि ब्रिटिश पार्लियामेंट है। सो नेक्स्ट है Popular Sovereignty. तो स्टेट में अलग-अलग तरीके के इन्फ्लुएंस होते हैं, राइट। स्टेट में अलग-अलग तरीके के इन्फ्लुएंसेस देखने को मिलते हैं। इन अलग-अलग इन्फ्लुएंसेस को अगर साथ में एक टर्म दिया जाए तो वो होगा Popular Sovereignty. सो स्टेट में इन्फ्लुएंस रहता है पब्लिक ओपिनियन का, मीडिया का, प्रेशर ग्रुप्स का। ये लोग इन्फ्लुएंस करते हैं लॉ मेकिंग बॉडी को, ठीक है। डेमोक्रेसी में pressure groups, public opinion, media influence करते हैं लॉ मेकिंग बॉडी को और उसे कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, राइट। इसलिए इसे कहते हैं Popular Sovereignty. तो क्या हम कह सकते हैं लीगल Sovereignty को Popular Sovereignty की बात सुनना ज़रूरी है, उसके ओपिनियन की रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है। लीगल सॉवरेन कौन होता है? Legal sovereign law making body होती है, राइट। उसी के पास इतनी पावर रहती है कि वो लॉ का सपोर्ट रहता है कि वो कमांड दे सके।
लेकिन Political Sovereignty लीगल Sovereignty के ऊपर आती है डेमोक्रेसी में। सो लीगल सॉवरेन कौन होता है? लीगल सॉवरेन होता है जिसके पास लॉ की बैकिंग और वो कमांड इशू कर सके, राइट? उसके पास लॉ का सपोर्ट और वो कमांड इशू कर सके। Political Sovereignty आपकी लोग ही होते हैं एक तरीके से स्टेट में, तो पॉलिटिकल सॉवरेन की बात सुनना ज़रूरी है लीगल सॉवरेन को। जो Popular Sovereignty है वो एक तरीके से अनऑर्गेनाइज्ड है because वो पब्लिक है पूरे स्टेट की, राइट? लेकिन लीगल Sovereignty आपकी ऑर्गेनाइज्ड रहती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ हम बढ़ने वाले हैं जो है Popular Sovereignty. अच्छे से मैंने आपको ये चीज़ एक्सप्लेन किया है, अभी आगे आप देखेंगे, लेकिन प्लीज़ Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए जहाँ पे आपको हर चीज़ के नोट्स मिल जाएंगे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। Popular Sovereignty बेसिकली सिर्फ इतनी सी बात करती है कि स्टेट में Sovereignty का सोर्स लोग हैं या पीपल है। Popular Sovereignty सिर्फ इतनी सी बात कहती है कि सुप्रीम अथॉरिटी स्टेट में लोग होते हैं, ठीक है, सॉवरेन स्टेट में लोग होते हैं, राइट? जो लेजिस्लेचर है या एग्जीक्यूटिव है उनको लेजिटिमेसी कहाँ से मिलती है? उनको लेजिटिमेसी लोगों से ही मिलती है। उन्हें वॉलेंट्री जो एक तरीके से you know acceptance मिलती है वो कहाँ से मिलती है? लोगों से मिलती है। अगर लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव को, क्या वो लोग एग्जिस्ट कर पाएंगे? क्या जो थ्री ऑर्गन्स है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इनको जो लेजिटिमेसी मिल रही है लोगों से, जो एक्सेप्टेंस मिल रही है लोगों से, अगर ये ना मिले तो क्या ये तीनों एग्जिस्ट कर पाएंगे इंडिया में, जो कि एक डेमोक्रेटिक कंट्री है? बिल्कुल नहीं एग्जिस्ट कर पाएंगे। ये जो कॉन्सेप्ट है ये बेस था क्लासिकल थ्योरी ऑफ Sovereignty का, राइट, जो सॉरी डेमोक्रेसी का, जो क्लासिकल थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी है उसका बेस है ये कॉन्सेप्ट। जो डॉक्ट्रिन है Popular Sovereignty का, ठीक है, जो डॉक्ट्रिन है Popular Sovereignty के, उसके चीफ एक्सपोनेंट हैं जीन जैक्स रूसो, ठीक है, जीन जैक्स रूसो उसके चीफ एक्सपोनेंट है। Popular Sovereignty हमें एंशिएंट और मिडिवल पॉलिटिकल थॉट में देखने को मिलती है। सिसरो जो कि एक रोम, रोमन के फिलोसोफर है, उन्होंने भी यही बात कही थी कि जो अल्टीमेट सोर्स है पॉलिटिकल अथॉरिटी का, ठीक है, वो लोगों के पास ही रहता है। लेकिन उनके टाइम में क्या था, उनके टाइम में प्रॉब्लम क्या थी, उनका व्यू तो सही था कि अल्टीमेट अथॉरिटी लोगों के हाथ में रहती है, लेकिन उनके टाइम पे एम्परर और किंग बहुत ज़्यादा पावरफुल थे, ठीक है, वही थे सोर्स ऑफ लॉ, इसीलिए उनकी बात इतनी ऊपर आ नहीं पाई। स्टेट को एक तरीके से Sovereignty का यूज़ करना चाहिए ताकि जो उसकी कम्युनिटी है, ताकि जो लोग हैं उनका वेलफेयर हो सके, राइट।
अब जो ये बात हम कह रहे हैं कि Sovereignty लोगों के हाथ में रहती है, तो क्या सब लोग बैठ के अपनी Sovereignty एक्सरसाइज करेंगे, पावर एक्सरसाइज करेंगे? पॉसिबल नहीं है, because लोग तो अनऑर्गेनाइज्ड होते हैं, सोसाइटी तो अनऑर्गेनाइज्ड रहती है, तो फिर Sovereignty एक्सरसाइज कौन करेगा? लोगों के बिहाफ पर गवर्नमेंट एक्सरसाइज करती है Sovereignty, ठीक है, और टाइम टू टाइम ये गवर्नमेंट बदलती है, ठीक है। ये पर्टिकुलर बॉडी जो है जो Sovereignty एक्सरसाइज करती है लोगों के बिहाफ पर, ये टाइम टू टाइम चेंज होती है, टाइम टू टाइम बदलती है इलेक्शंस के थ्रू, राइट। तो लोग आपस में बैठ के Sovereignty एक्सरसाइज नहीं कर सकते because वो लोग अनऑर्गेनाइज्ड रहते हैं बहुत ज़्यादा, इसीलिए उनके बिहाफ पर एक पर्टिकुलर बॉडी Sovereignty एक्सरसाइज करती है, ठीक है। सो डेमोक्रेसी में एक तरीके से लोग ये फंक्शन डेलीगेट कर देते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को, ठीक है, अपनी ये फंक्शन जो है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को दे देते हैं, कहते हैं लो हमारी पावर आप एक्सरसाइज करो हमारे कहने पे, ठीक है, हमारी विल को पूरा करो। लेकिन ये डेमोक्रेसी में फाइनल अथॉरिटी लोगों के हाथ में ही रहती है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। डेमोक्रेसी में फाइनल अथॉरिटी लोगों के हाथ में ही रहती है। अब रूसो का जो कॉन्सेप्ट था जनरल will का, जो हमने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में पढ़ा था, ठीक है, जनरल will का जो कॉन्सेप्ट हमने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी में पढ़ा था, वो एक तरीके से Popular Sovereignty के आइडिया को एक्सप्रेस करता है, राइट। जनरल will क्या थी? General will is the common will of the या collective will of the community. Community की कलेक्टिव will को आप, सबकी विल जब एक साथ आ जाएगी तब हम उसे जनरल will कहते हैं। सो, यहाँ जो रूसो का कॉन्सेप्ट है Popular Sovereignty का, ये एक्चुअली एक तरीके से सुप्रीम अथॉरिटी की बात कर रहा है जनरल will की, ठीक है। इस मतलब कि जनरल will जो है सोसाइटी में वही सॉवरेन है, वही सुप्रीम है, ये कह रहा है Popular Sovereignty का concept according to Rousseau. So अगर जनरल will sovereign बनती है, ठीक है, अगर जनरल will की Sovereignty होती है स्टेट में, तो एक तरीके से रूल ऑफ राइट रीजन आएगा, ठीक है, मतलब लोग अपनी बुद्धि से ही सोचेंगे और काम करेंगे, ठीक है, एक राइट लॉजिकल रीजन लगा के वो लोग काम करेंगे और जिससे सोसाइटी का भला होगा, ठीक है, कॉन्स्टेंटली सोसाइटी इम्प्रूव करेगी। सो रूसो के अकॉर्डिंग जो लोग हैं वो ऑर्गेनाइज्ड रहते हैं, एब्सोल्यूट रहते हैं और अनलिमिटेड भी रहते हैं, ठीक है, उनके पास एब्सोल्यूट और अनलिमिटेड रहती है और ऑर्गेनाइज्ड रहती है, और वही लोग सोसाइटी में डिटरमिन करते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। और अगर हम देखें कि Sovereignty, ठीक है, गवर्नमेंट के पास जाती है, लोग जो हैं वो अपनी Sovereignty गवर्नमेंट को देते हैं कि तुम एक्सरसाइज करो हमारे बिहाफ पर, ठीक है, तब भी जो है वो एक तरीके से करप्शन होना ही होना है, ठीक है, करप्शन तब भी होना ही होना है, भले ही लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव्स को खुद ही इलेक्ट क्यों ना किया हो।
एंड रूसो का भी जो कॉन्सेप्ट है या फिलोसफी है जो उन्होंने दी है, वो भी एक तरीके से ना ध्यान से पढ़नी चाहिए, वो भी इतनी सही नहीं है, बिकॉज उन्होंने विल और रीज़न के बीच में, ठीक है, विल और रीज़न के बीच में सही से डिफ्रेंशिएट नहीं किया है। ये उनकी फिलॉसफी का एक तरीके से ड्रॉबैक है, उन्होंने विल और रीज़न को डिफ्रेंशिएट नहीं किया है। national sovereignty का कॉन्सेप्ट कुछ खास इतना पॉपुलर नहीं है, ठीक है, इसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। जो फ्रेंच रिवॉल्यूशनरीज थे, ठीक है, जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन रिवॉल्यूशन के पार्ट थे या मेंबर्स थे, उन्होंने एक तरीके से कहा था कि Sovereignty किसी मोनार्क के पास नहीं रहती है, ठीक है, Sovereignty किसी एब्सोल्यूट मोनार्क के पास नहीं रहती है, बल्कि एक नेशन के पास रहती है। हम एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, डी ज्यूरे Sovereignty का और एक डी फैक्टो Sovereignty का। ये दो कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है डी ज्यूरे Sovereignty. सो एक एक्चुअल पोजीशन और फॉर्मल पोजीशन में डिफरेंस होना ज़रूरी है, ठीक है, ध्यान से सुनो। फॉर्मल पोजीशन और एक्चुअल पोजीशन में डिफरेंस होना ज़रूरी है, ठीक है। जो लीगल या फॉर्मल सॉवरेन रहता है उसी को हम डी ज्यूरे सॉवरेन कहते हैं। डी जो ज्यूरे सॉवरेन के पास एक तरीके से लीगल सैंक्शन रहता है, ठीक है, यानी अगर आपने उनकी बात नहीं मानी तो आपको पनिश किया जा सकता है, ठीक है, ये ताकत रहती है डी ज्यूरे सॉवरेन के पास। लेकिन कुछ ऐसे राइटर्स थे जैसे कि जॉन ऑस्टिन, उन्होंने कहा कि डी ज्यूरे और डी फैक्टो Sovereignty के बीच में you know differentiate करने का कोई मतलब नहीं है, बिकॉज उन्होंने कहा था डी ज्यूरे और डी फैक्टो ये जो टर्म है ये गवर्नमेंट के केस में अप्लाई होना चाहिए, Sovereignty के केस में नहीं। यानी de jure government, de facto government, ये फिर भी सही लग रहा है, de jure head, de facto head, ठीक है, लेकिन ये Sovereignty यहाँ पे सही से नहीं बैठ पा रहा है, तो उनका ये क्रिटिसिज्म था। अब जिसके पास एक्चुअल पावर्स रहती हैं, ठीक है, जो एक्चुअल सॉवरेन रहता है उसे हम कहते हैं डी फैक्टो सॉवरेन, यानी Sovereignty एज अ फैक्ट, है ना, एस्टैब्लिश्ड फैक्ट, अरे यही है भाई, है ना, कहते नहीं यही रियलिटी है, यही है, उसे हम कहेंगे डी फैक्टो सॉवरेन, ठीक है। इसके पास एक्चुअल में पावर रहती है और यही एक्चुअल में कमांड देता है। डी ज्यूरे Sovereignty को एक तरीके से लीगल सपोर्ट मिला हुआ था, लॉ की बैकिंग मिली हुई थी, राइट, लेकिन यहाँ पर उसका बेसिस था लॉ, लेकिन डी फैक्टो Sovereignty का बेसिस क्या है, फिजिकल फोर्स या कोई अदर फैक्टर जो लॉ से हटके हो। लॉ इसका एक तरीके से बेसिस नहीं रहता है, इसका बेसिस रहता है फिजिकल फोर्स या कोई और फैक्टर, ठीक है। कभी-कभी स्टेट में क्या होता है, पार्टली जो है वो डी ज्यूरे सॉवरेन की बात मानी जाती है और पार्टली डी फैक्टो सॉवरेन की। इसी वजह से बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है स्टेट में पता लगाना कि डी फैक्टो सॉवरेन आखिर है कौन, राइट। डी फैक्टो सॉवरेन आखिर कौन है ये पता लगाना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, बिकॉज कभी-कभी स्टेट में ये दोनों ही साइमल्टेनियसली एग्जिस्ट करते हैं, पार्टली एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है कि ये क्या है हो रहा है? देखो डी ज्योरे सॉवरेन एक तरीके से टाइटुलर हेड ही है, अगर ध्यान से देखो तो डी ज्योरे सॉवरेन एक तरीके से टाइटुलर हेड है, ठीक है। फॉर्मली अगर देखा जाए, कॉन्स्टिट्यूशन वाइज देखा जाए तो उसको ताकत तो बहुत मिली हुई है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पावर मिली हुई है, लेकिन एक्चुअल पावर कौन एक्सरसाइज कर रहा है? डी फैक्टो सॉवरेन एक्सरसाइज कर रहा है, ठीक है। डी फैक्टो सॉवरेन के पास एक्चुअल पावर है, रियल पावर है, वहीं पे डी ज्योरे सॉवरेन के पास सिर्फ फॉर्मल या लीगल पावर है, राइट। उसे एक तरीके से डी फैक्टो सॉवरेन की बात मानकर ही काम करना पड़ेगा स्टेट में, राइट। डी ज्योरे सॉवरेन अकेले डिसीजंस नहीं ले सकता है, उसे डी फैक्टो सॉवरेन की बात मानकर ही डिसीजंस लेने होंगे। अब हम बात करेंगे इंटरनल Sovereignty की, ठीक है। तो इंटरनल Sovereignty क्या है? स्टेट के अंदर सुप्रीम अथॉरिटी, ठीक है, स्टेट के पास सुप्रीम अथॉरिटी होती है कि जो भी इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स, एसोसिएशंस रह रहे हैं उन्हें वो ऑर्डर्स दे सके, ठीक है, उन्हें वो कमांड दे सके। इसको कहते हैं इंटरनल Sovereignty, यानी स्टेट के अंदर जो लोग रह रहे हैं उन पे एक तरीके से कमांड करना, उनको एक तरीके से कमांड करना, राइट, वो होगी इंटरनल Sovereignty. अब बात करते हैं एक्सटर्नल Sovereignty की, ठीक है। तो इस एक स्टेट जो है वो इंडिपेंडेंट रहता है, इंटरनली भी एक्सटर्नली भी, ठीक है। वो इंटरनली भी इंडिपेंडेंट रहता है और एक्सटर्नली भी। एक्सटर्नली कैसे? कि वो भाई दूसरे स्टेट्स के साथ रिलेशन मेंटेन कर सकता है, ट्रीटीज साइन करता है, ठीक है, और जाके उनकी कंट्री में बात कर सकता है उसे जो करनी है, और जो इम्पोर्टेंट वॉर अग्रीमेंट्स रहते हैं वो साइन कर सकता है, ट्रीटीज साइन कर सकता है, वॉर डिक्लेयर भी कर सकता है, उसके पास ताकत रहती है, ठीक है। उसको किसी पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, right. A state is not competent to issue orders to other states. दूसरे स्टेट्स को एक स्टेट ऑर्डर इशू नहीं कर सकता है, और इसी तरीके से बाकी स्टेट किसी एक स्टेट को ऑर्डर इशू नहीं कर सकते हैं, बिकॉज सभी स्टेट्स इंडिपेंडेंट हैं, सभी स्टेट्स सॉवरेन है, इंटरनली भी एक्सटर्नली भी। इंटरनली एक स्टेट एसोसिएशंस को और जो भी लोग रह रहे हैं स्टेट में उनको कमांड दे सकता है। एक्सटर्नली एक स्टेट वॉर भी डिक्लेयर कर सकता है, ट्रीटीज भी साइन कर सकता है, उसको किसी दूसरे स्टेट पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, वो एक्सटर्नली भी इंडिपेंडेंट है, एक सॉवरेन है। अब हम कवर करेंगे limitations of sovereignty को। थियोरेटिकली जब हम Sovereignty की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि भाई सॉवरेन परफेक्ट होता है, राइट, वो अनलिमिटेड होता है, उसके पास बहुत ज़्यादा ताकत रहती है, सुप्रीम अथॉरिटी रहता है। लेकिन जैसे ही आप रियल वर्ल्ड में आते हो, हकीकत की जब बात होती है, ठीक है, तब क्या होता है, Sovereignty किसके हाथों में रहती है? एक इंसान के हाथ में रहती है, लोगों के हाथ में रहती है। तो लोग क्या है, इंसान ही तो है।
तो इंसानों से क्या गलती नहीं होगी? इंसान कभी अनलिमिटेड हो सकता है, उसे तो एक दिन मरना ही मरना है, राइट? इम्परफेक्ट होते हैं ह्यूमन बींग्स। इसीलिए Sovereignty का कॉन्सेप्ट जैसे रियल वर्ल्ड में अप्लाई होता है वो थोड़ा-थोड़ा चेंज होना स्टार्ट हो जाता है। और एक्चुअल प्रैक्टिस में अगर देखो तो जो जब भी हम अथॉरिटी की बात कर रहे हैं तो हम उसके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी की भी बात कर रहे हैं, राइट? अथॉरिटी के साथ अकाउंटेबिलिटी जुड़ी रहती है एक तरीके से। और वहीं पे जब आप ऐसे Sovereignty का कॉन्सेप्ट पढ़ते हो तो बोलते हो कि सॉवरेन तो अनलिमिटेड है, एब्सोल्यूट है, उसको किसी को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। अगर उस कॉन्सेप्ट को उठा के रियलिटी में लेकर आओ तो भाई उसको जवाब देना पड़ेगा, ठीक है ना, because Sovereignty सुप्रीम अथॉरिटी है, उसकी तो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, है कि नहीं? जब अथॉरिटी की अथॉरिटी को जवाब देना पड़ता है लोगों को, राइट, कि उसने ऐसा डिसीजन क्यों लिया। अथॉरिटी के ऊपर एक सुप्रीम अथॉरिटी होती है जिसको जवाब देना पड़ता है कि उसने ऐसा क्यों किया। यहाँ सॉवरेन का एक्ट क्या है उसको जवाब देना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा कि हमने ऐसा क्यों किया, ठीक है। तो बीइंग सॉवरेन उसकी सबसे ज़्यादा हाई रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, राइट। और अगर सच में भी, सच में भी कोई सॉवरेन अगर अनलिमिटेड है, एब्सोल्यूट है, उसको किसी को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा? टायरेनी आएगी, क्रूएल्टी आएगी, ऑटोक्रेसी आएगी, अथॉरिटेरियनिज्म आएगा, ठीक है, लोगों की बात नहीं सुनी जाएगी, लोग रह ही नहीं पाएँगे ऐसे स्टेट में, ऐसा हो जाएगा। Finally guys, let's conclude this topic. जब भी Sovereignty का कॉन्सेप्ट रियल वर्ल्ड में अप्लाई करना हो, हमें एक तरीके से स्टेट और गवर्नमेंट के बीच में डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Sovereignty क्या है? Sovereignty एक तरीके से अट्रीब्यूट है स्टेट का। स्टेट के चार अट्रीब्यूट्स रहते हैं, पॉपुलेशन, टेरिटरी, Sovereignty और एक और रहता है जो अभी मेरे को याद नहीं आ रहा, ठीक है। तो Sovereignty एक अट्रीब्यूट है स्टेट का, एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है। Sovereignty को आप टच नहीं कर सकते हो कहीं जाके, है ना, वो एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है। लेकिन गवर्नमेंट क्या है? गवर्नमेंट में यार ह्यूमन बींग्स रहते हैं, राइट, उनके पास विजडम रहती है, उनके पास डेफिनेट पावर्स रहते हैं, अनलिमिटेड पावर्स नहीं रहते गवर्नमेंट के पास, डेफिनेट पावर्स रहते हैं और वो पावर्स वो एक एस्टैब्लिश्ड प्रोसीजर के थ्रू ही यूज़ करती है, ठीक है। एक एस्टैब्लिश्ड प्रोसीजर के थ्रू ही वो पावर्स को यूज़ कर सकती है और उसके ऊपर भी चेक्स रहते हैं और सेफगार्ड्स रहते हैं, यानी गवर्नमेंट के ऊपर भी नज़र रखी जाती है कि वो गलत यूज़ तो नहीं कर रही है अपनी पावर का, अथॉरिटी का गलत यूज़ तो नहीं कर रही है। एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट से हमारी एक्सपेक्टेशन क्या रहती है कि वो एक रिस्पॉन्सिबल मैनर में एक्ट करे और जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डेमोक्रेसी में। लेकिन फिर भी people are claimed to be the real sovereign, लोगों को ही रियल सॉवरेन कहा जाता है और गवर्नमेंट लोगों के बिहाफ पर ही पावर को यूज़ करती है। तो यहाँ पर एक कोट है, द सॉवरेन विदाउट क्राउन, ये लोगों के लिए कहा जा रहा है, ठीक है, लोगों के लिए कहा जा रहा है। जब लोगों के, के पास Sovereignty रहती है, रियल Sovereignty रहती है, तो उनके लिए कोट दिया गया है the sovereign without crown, right, because community है, ठीक है, सोसाइटी के पास रियल Sovereignty रहती है। तो सोसाइटी को एक एक को तो ताज पहनाओगे नहीं जाके, है ना, एक को ताज नहीं पहनाओगे, तो पूरी सोसाइटी ही सॉवरेन है। इसीलिए यहाँ पे कहा जा रहा है द सॉवरेन विदाउट क्राउन, कोई एक सॉवरेन नहीं है। अगर एक होता तो उसके सर पे क्राउन रहता, राइट, उसके सर पे ताज रहता, जैसे किंग्स के सर पे रहता था। यहाँ पर सभी लोग सॉवरेन है, पूरी पब्लिक ही सॉवरेन है, तो इसीलिए the sovereign is without a crown, इसीलिए लोगों के लिए ये कोट कहा गया है। सो गाइज, आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी डाउट हो, law peeps is my Insta ID, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर आके आप मुझसे बात कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, मैं जरूर उसे देखूंगी। Thank you for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.